Hello everyone, this is the diffusion. ये Botany के अंतर्गत आपका diffusion टॉपिक है। तो प्लांट फिजियोलॉजी के अंतर्गत ऐसे diffusion, आस्मोसिस या जो भी प्रक्रियाएँ होंगी उनको मैं एक एक करके ऐसे ही वीडियो इसके आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि diffusion क्या होता है। यहाँ पर मैं एक स्लाइड फिगर लगाया हूँ जिसके द्वारा आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। Diffusion को हिंदी में विसरण बोलते हैं और यह एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा जो मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट होता है वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन अर्थात अधिक सांद्रता वाले क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर होता है। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं एक एग्जाम्पल के द्वारा। जैसे ये आप फिगर देख रहे होंगे, इसमें ये मॉलिक्यूल्स आपको अधिक कंसंट्रेटेड एरिया के नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर से मॉलिक्यूल अपने आप बिना किसी फोर्स के या मतलब कोई इसको एनर्जी भी देने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप डिफ्यूज़ होकर यानी विसरित होकर जहाँ पर कम सांद्रता वाला एरिया है वहाँ पर चले जाते हैं। इसके एक एग्जांपल और मैं बताता हूँ। जैसे जब घर आप स्प्रे करते हैं, परफ्यूम लगाते हैं तो दूर तक उसकी स्मेल चली जाती है। इसका रीज़न ये है कि जहाँ पर आपने मतलब जब स्प्रे किया तो वहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका कंसंट्रेशन या सांद्रता अधिक होती है और जो दूर व्यक्ति दूसरा स्थित है वहाँ पर कंसंट्रेशन कम होती है, तो मॉलिक्यूल्स जो हैं आपके पास है, यानी जैसे आपने स्प्रे अगर लगाई है, परफ्यूम लगाया है, तो वहाँ से दूसरे व्यक्ति तक पहुँच जाते हैं। तो एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जिसके द्वारा जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूव कर जाते हैं और यही प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, इस प्रक्रिया को diffusion कहा जाता है। अब इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो इस स्लाइड में है। सबसे पहला पॉइंट कि जो diffusion है वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर होता है। अगला, molecules are move from high concentration से लो कंसंट्रेशन, ठीक, मतलब हाई से लो की ओर मूव करते हैं, मैंने आपको बताया अभी। Third point, passive movement, no loss of energy. मतलब पैसिव मूवमेंट का मतलब ये होता है कि मॉलिक्यूल स्वतः ही मूव करते हैं, उनको किसी भी प्रकार की बाहर से आउटर सोर्स से एनर्जी देने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती, अपने आप जाते हैं। ये पूछा भी जाता है नीट में कि क्या कोई एनर्जी की ज़रूरत होती diffusion में, तो there is no need of energy. इसके बाद कैसा है, ये स्लो प्रोसेस है, एक रैंडमली मतलब ये कि ये एकदम ही हो जाए वो नहीं, आसान आराम से और धीरे धीरे होता है। नेक्स्ट, लिविंग सिस्टम पर डिपेंड नहीं करता। देखिए ये चीज़ बहुत समझने वाली है, जो diffusion है वो लिविंग सिस्टम पर डिपेंड नहीं करता। मतलब इसमें कोई लिविंग थिंग्स की रिक्वायरमेंट नहीं है कि कोई मतलब सेल हो उसके अंदर होगा, मतलब जो लिविंग सिस्टम है उसका इसमें किसी भी प्रकार का रोल नहीं है। मालिक्यूल्स हैं, मालिक्यूल्स निकले, उनका कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा है तो वो स्वतः ही लो कंसंट्रेशन की ओर मूव कर जाएंगे। यहाँ पर मैंने ये फिगर भी बनाया, इसमें लिखा है हाई कंसनट्रेटेड एरिया और ये क्या है लो कंसंट्रेशन, तो मालिक्यूल्स यहाँ से यहाँ पर जा रहे हैं। इसके बाद क्या है, diffusion को प्रभावित करने वाले कारक। पहला है कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है वो भी मतलब diffusion को प्रभावित करता है। हाई कंसंट्रेशन एरिया से लो कंसंट्रेशन एरिया की ओर जाएंगे। इसके बाद क्या है, मेम्ब्रेन परमेबिलिटी। जो मेम्ब्रेन परमेबिलिटी का मतलब क्या है, यदि मेम्ब्रेन परमेबल होगी तभी मालिक्यूल डिफ्यूज होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। नेक्स्ट है टेम्परेचर। टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा, मालिक्यूल्स में जो मूवमेंट होगा तेज़ी से होगा और मालिक्यूल्स तेज़ी से जाएंगे। और इसके बाद क्या है, प्रेशर। प्रेशर भी जो है वो diffusion पर इफेक्ट डालता है। यानी कि जैसे कोई सिस्टम है उसमें प्रेशर बढ़ाया गया तो मालिक्यूल्स रैंडमली मूव करेंगे और वो मूव करेंगे। तो इस प्रकार इस शॉर्ट वीडियो में मैंने diffusion से रिलेटेड जो चीज़ें थी वो मैंने यहाँ पर समराइज़ भी कर दी हैं, वो आपको बता भी दिया है। जो बच्चे ग्रेजुएशन में मतलब बीएससी कर रहे हैं वो शॉर्ट नोट्स में आता है, और जो कंपटीशन कर रहे हैं उसमें ये पूछा जाता है कि जो मालिक्यूल्स जो हैं क्या diffusion में कई क्वेश्चन बनते हैं कि diffusion में रिक्वायरमेंट होती है एटीपी की, diffusion मतलब कैसा प्रोसेस है, उसमें मालिक्यूल्स अपने आप ही स्वतः ही मूव करते हैं क्या हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर। तो इस तरीके के कई चीज़ें के क्वेश्चन बन जाते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसको आप बार-बार सुनिए और नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा, मैं बार-बार कहता हूँ। तो आज के लिए इतना, thank you.